Dosto Aaj is video में मैं आप लोगों को induction furnace का कॉयल के बारे में बताऊंगा। इससे पहले देखिएगा एक वीडियो बनाया था पार्ट वन के नाम से, और इसके बाद पार्ट टू का वीडियो है। इसी जगह में जो हम लोग induction furnace में काम करते हैं तो कॉयल के बारे में भी आपको स्टेप बाय स्टेप एक्सपीरियंस बनाना है। तब क्या होगा, जब आप कोई भी इलेक्ट्रिकल का इंटरव्यू दीजिएगा, चाहे आप मैकेनिकल से हो या इलेक्ट्रिकल से हो, तो प्रॉपर तरीका से इंटरव्यू भी अच्छा से आप दे सकते हैं और बहुत आसान तरीका से समझा सकते हैं, जिस तरह से आज इस वीडियो में मैं आप लोगों को समझाऊंगा। और जितना सारा ये कॉयल के ऊपर में डाउट है, सारा डाउट मैं आप लोगों का क्लियर करूंगा। और प्रैक्टिकल में अगर आप कोई भी कंपनी में काम कर रहे हैं तो मेरा बात के साथ साथ आप मिला के देख लीजिएगा कौन कौन सा डाउट आपका क्लियर हो रहा है। तो पहले हमारा एक नंबर क्वेश्चन आ जाता है। देखिएगा, ज़्यादातर कोई भी कंपनी में आप काम कर रहे हैं या कोई इंटरव्यू दे रहे हैं तो पहले क्या पूछा जाता है कि जो हम लोगों के induction furnace में कॉयल रहता है, ये कॉयल हमारा कितना पार्ट में रहता है। तो अगर मान लीजिए आप कोई आठ टन फर्नेस में काम कर रहे हैं, कोई बीस टन का फर्नेस में काम कर रहा है, तो कोई तीस टन में काम कर रहा है। तो
दोस्तों जब आपका कॉयल पूरा फिटिंग रहता है तब पता नहीं चलता है कि कॉयल हमारा कितना पार्ट में है। आगे मैं आप लोगों को ये जो कॉयल रिपेयर हुआ है इसके बारे में मैं आप लोगों को स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा, तो आपके अंदर में सारा डाउट क्लियर हो जाएगा और अंदर में कुछ डाउट भी नहीं रहेगा।
इलेक्ट्रोथर्म का हो, मेगाथर्म का हो या आपका इंडक्टोथर्म का हो, जब तक आप अपने से एक बार बहुत बढ़िया से देखिएगा नहीं तो आपके अंदर से डाउट क्लियर नहीं होगा। सिर्फ दोस्तों ऐसे दूर से देख लिए, हाँ ये कॉयल है, लेकिन जब कॉयल के बारे में कुछ क्वेश्चन पूछ दिया जाता है तो जवाब देने में हालत ख़राब हो जाता है। तो जैसे मैं आपको बताया हूँ कि ये हमारा जो induction furnace में कॉयल रहता है ये हमारा कितना पार्ट में रहता है। तो एक तीस टन फर्नेस का मैं एग्जाम्पल दे दे रहा हूँ। तब क्या होगा, जितना सारा फ्रेंड आप लोग ड्यूटी कर रहे हैं तो आप लोग तो मिला के देख लीजिएगा, और जितना सारा नहीं कर रहे हैं उनके लिए मैं एक प्रैक्टिकल वीडियो डाल दूंगा, उससे आप लोग भी देख के जितना सारा आपके अंदर में डाउट रहेगा सारा डाउट क्लियर हो जाएगा। एक तीस टन का फर्नेस में आपका चार पार्ट में रहता है। तो इसमें से जो बॉटम रहता है, बॉटम का जो ऊपर वाला टर्न रहता है ये आपका एस एस टर्न रहता है। इसके बाद आपका कॉपर का रहता है, फिर दूसरा पार्ट आपका कॉपर का रहता है, फिर आपका एस एस का रहता है। तो हमारा चार पार्ट का हो गया। लेकिन इस जगह में थोड़ा सा डाउट बना हुआ रहता है, जैसे कोई जगह में छः टन का है, कोई जगह में आपका आठ टन का है, किसी में पंद्रह टन का है, किसी में तीस टन का है, किसी में पच्चीस टन का है। तो कोई कोई जगह में देखिएगा ये जो टॉप वाला एस एस टन है ये कोई कोई जगह में देता है, कोई कोई जगह में नहीं देता है। जब आपका फर्नेस मान लीजिए बीस टन हो या तीस टन हो या आपका पच्चीस टन का हो, उस टाइम आपका टॉप पे भी कूलिंग दे देता है। अभी ये तो हो गया हमारा एक नंबर क्वेश्चन।
टॉप का टर्न ये है, टॉप में यही एस एस टर्न हम लोग लगाते हैं और कॉयल जब आप रिपेयर कीजिएगा तो इसी टाइप से एंगल में बांध के आपको ठोक ठोक के राउंड भी करना है रिपेयर करने के लिए। और ये जो कॉयल है एस एस टर्न का, ये हमारा बॉटम में लगता है।
दो नंबर क्वेश्चन में आ जाता है कि हमारा एस एस टन कितना रहता है और कॉपर का टन कितना रहता है। तो अगर आप मान लीजिए कि कहीं ड्यूटी कर रहे हैं तो मैं तो आज इस वीडियो में बता दे रहा हूँ, प्रैक्टिकल पे भी आप एक बार गिन के देख लीजिएगा। तो जो बॉटम में रहता है इस जगह में आपका चार गो एस एस टन रहता है। इसके बाद जो आपका कॉपर का रहता है ये हमारा पंद्रह टन का रहता है और ये भी हमारा पंद्रह ही टन का रहता है। मतलब ये हमारा चार टन का हो गया, इस जगह में हमारा पंद्रह टन हो गया, इस जगह में हमारा पंद्रह टन हो गया। मतलब गोल गोल जो घूमता है ना, इसी को एक एक टन करके गिन लीजिएगा, देखिएगा आपका सेम टू सेम मैच हो जाएगा। और जो हमारा टॉप पे रहता है, जो आपका तीस टन का फर्निस है, इस पे भी आपका दो टन दिया हुआ रहता है। तो एक तीस टन का फर्निस में हम लोग को टोटल कितना टन रहता है, छत्तीस टन कॉयल रहता है। ठीक है, अभी तीन नंबर क्वेश्चन में आ जाता है कि जो हम लोग कॉयल induction furnace में यूज करते हैं तो हमारा जो ये एस एस टन का कॉयल है, बॉटम में आपका चार टन है, टॉप में आपका दो टन है, इसमें आपका पावर देते हैं या नहीं देते हैं। तो हम लोग जो ये चार एस एस टन है बॉटम में और ऊपर में जो दो गो टॉप पे एस एस का टन है, इसमें हम लोग पावर नहीं देते हैं। और जो आपका पंद्रह टन है कॉयल का, जो दो पार्ट में आपका कॉयल है, इसी में हम लोग पावर देते हैं। अभी इस जगह पे भी दोस्तों और एक क्वेश्चन पूछता है कि एक आप डायग्राम बनाकर हमको दिखाइए कि जो आपका कॉपर का टन है और एसएस का टन है, ये कौन सा राउंड में आपका घूमता है और किस तरह से कॉयल का कनेक्शन रहता है। देखिएगा, हम लोग तो हर जगह काम किए हैं, लेकिन ऐसे दूर से ही देख लिए हैं कि ये तो हमारा फर्निस का साइड में बस बार बना हुआ है, दो पार्ट में देखिएगा बना हुआ रहता है। क्या क्या हमारा जो ये कॉयल है ये तो हमारा दो पार्ट में है। तो सिर्फ दूर से देख के एक्सपीरियंस नहीं करना है, अगर एक्सपीरियंस करना है कॉयल के पास जाके बस बार को पकड़ के
एक्सपीरियंस बनाना है, तभी क्या होगा, एक्सपीरियंस में दम रहेगा। इसी वीडियो में दोस्तों जो मैं कॉयल आप लोगों को दिखा रहा हूँ, एक बार गिन लीजिएगा तो आपका अंदर में भी डाउट क्लियर हो जाएगा, कुछ भी डाउट नहीं रखना है। तो देखिए ये हम लोगों को बस बार है, इसी में हम लोग क्या करते हैं, पावर केबल का कनेक्शन करते हैं। और थोड़ा गौर से देखिएगा कि कॉयल का टान किस तरह से बना हुआ है और बस बार आपका किस तरह से फिटिंग है। जैसे देखिए दो पार्ट में हमारा कॉयल है, लेकिन इसके बीच में एक गुटका डाल के रखा हूँ, किस लिए, एकदम अलग अलग पार्ट है। ये हमारा नीचे वाला पार्ट है और पहले जो मैं दिखाया हूँ ये आपका ऊपर वाला पार्ट है। ये सब में आपको बिल्कुल भी कुछ डाउट नहीं रखना है। देखिए ये जो बस बार मैं आपको हाथ में पकड़ के दिखा रहा हूँ, एकदम देखिए बीचों बीच जो दिखा रहा हूँ, यहीं से हम लोग को टान ख़त्म होता है, स्टार्ट होता है, किधर से घूमता है, कैसे कैसे राउंड होता है, सारा डिटेल्स आपको देखना है। और इस जगह में देखिए दोनों कॉयल का जो पार्ट है ये अलग अलग किया हुआ, देख रहे हैं गुटका डाला हुआ है बीच में। तो यही सब बारीकी से देखना है कि किस तरह से हमारा कॉयल को डिजाइन किया गया है, कौन सा टान किधर घूम रहा है। और ये देखिए नीचे से लेकर ऊपर तक एक टान जो बस बार मैं आप लोगों को बता रहा हूँ कि पावर केबल फिटिंग रहते हैं, एकदम देखिए ऊपर वाला टान जो है उसमें आपका ब्लीचिंग किया हुआ है, तो ऊपर से लेकर नीचे तक आपका शॉर्ट किया हुआ है। तो ये जो मेन मेन पॉइंट होता है, जैसे मैं आपको बताया हूँ कि कॉयल के बारे में जब तक अच्छा नॉलेज नहीं बनाइएगा आपके अंदर में डाउट क्लियर नहीं होगा। आज इस वीडियो में मैं प्रैक्टिकल डाल के इसलिए दिखा रहा हूँ कि आप लोगों के अंदर में कुछ डाउट ना रहे। तो कॉयल का टर्न हमारा कहाँ से स्टार्ट हुआ है और ऊपर में जाके कहाँ पे ख़त्म हो रहा है वो भी आप देख सकते हैं। और अगर आप कोई भी कंपनी में ड्यूटी कर रहे हैं तो आपके अंदर में अगर थोड़ा बहुत डाउट है तो कॉयल में मिला के देख लीजिएगा, थोड़ा बहुत जो भी डाउट रहेगा सारा डाउट आपका क्लियर हो जाएगा। अभी बात आ जाता है दोस्तों कि कॉयल में हम लोगों का जो पावर केबल देके कनेक्शन करते हैं वो किस तरह से करते हैं। तो देखिएगा जो हम लोग पावर केबल लगाते हैं ये बस बार में कोई कोई जगह में दो दो चार पावर केबल लगा हुआ रहता है, किसी किसी में आपका छः छः गो पावर केबल लगा हुआ रहता है। जैसे ये तीस टन का पैनल है, तीस टन में आपका टोटल छः गो पावर केबल लगता है। लेकिन पावर केबल हम लोगों को किस तरह से लगाना है, एस एस टन को एक बार नीचे में जो चार टन बैठाना है, फिर टॉप में दो टन बैठाना है, तो सब अलग-अलग होता है। जब तक आप कॉयल के बारे में एक्सपीरियंस नहीं बनाइएगा आपके अंदर में डाउट क्लियर नहीं होगा। और मान लीजिए कि मैं काम कर रहा हूँ, ठीक है, प्रैक्टिकल वीडियो बना कर आप लोगों को डाल दे रहा हूँ, लेकिन हर जगह हर टाइप का प्रैक्टिकल का जो वीडियो होता है ये भी डालना बहुत मुश्किल है। बहुत सा कंपनी है कि वीडियो बनाने नहीं देता है, फिर भी मैं बना के डाल देता हूँ। देखिए इस जगह में जो दो गो टान है देख रहे हैं, दोनों टान एक जगह में आपका बसबार के साथ जुड़ा हुआ है। यही सब चीज़ मैं आप लोगों को बोल रहा हूँ कि थोड़ा गौर से आपको देखना है।
अभी पाँच नंबर पॉइंट मैं आप लोगों को बताऊंगा। देखिएगा जो पॉइंट टू पॉइंट मैं आप लोगों को बता रहा हूँ, बहुत सारा डाउट आपका क्लियर हो जाएगा कि ये जो हमारा बॉटम रहता है, तो बॉटम में पहले ऊपर में देखिएगा एगो प्लेट दिया हुआ रहता है। ज़्यादातर ये पूछता है कि ये प्लेट हमारा किसका होता है, तो इस जगह में देखिएगा जो पुराना वाला फर्निश था इसमें आपका ज़्यादातर क्या रहता था, एसएस का प्लेट दिया हुआ रहता था। लेकिन अभी का जो नया नया फर्निश आ रहा है ज़्यादातर एल्यूमिनियम का ही देखने के लिए मिल जाता है। अगर मान लीजिएगा पुराना फर्निश हो गया, एसएस प्लेट मंगा के नहीं दे रहा है, तो हम लोग क्या करते हैं एमएस प्लेट भी लगा देते हैं। लेकिन एमएस प्लेट लगाने से क्या होगा, induction ज़्यादा बनेगा, ज़्यादा गर्म होगा। और एसएस और एल्यूमिनियम का जो प्लेट रहता है इसमें induction बनता नहीं है, मतलब हल्का फुल्का थोड़ा तो होता ही है, मतलब परसेंटेज के हिसाब से एक हिसाब से देखा जाए तो बनता नहीं है। तो ये हमारा एक प्लेट हो गया। इसके बाद हमारा क्या रहता है, ईंटा रहता है। देखिएगा जो आपका प्लेट है, जब आपका टेपर के पास से माल लीकेज हो जाता है, ठीक इसी पास इसी के आसपास में माल लीकेज होकर बाहर आता है, उसी टाइम हम लोग क्या करते हैं, ये ऊपर वाला प्लेट पहले खोल देते हैं, पहले तो बॉटम तोड़ देते हैं, बॉटम तोड़ने के बाद प्लेट खोल देते हैं, प्लेट खोलने के बाद आपका जो ईंटा दिया हुआ रहता है, फिर उस ईंटा को हम लोग क्या करते हैं, ईंटा को जो जो ईंटा ख़राब हो गया है सारा ईंटा को चेंज करके, मतलब इस जगह में आपका जितना सारा ईंटा रहेगा, ठीक है, ये जितना सारा ईंटा आपका काला काला हो जाएगा ना, टोटल काला काला ईंटा को आपको नया लगाना है, बिल्कुल भी काला काला नहीं चलेगा। और इसके बाद तो आपका नीचे में एमएस प्लेट रहता है, आप लोगों को तो मालूम है। तो इसी तरह सेम टू सेम आपका टॉप पे भी होता है। जब आप एक बार प्रैक्टिकल में करके नहीं देखिएगा, अंदर में आपका डाउट थोड़ा थोड़ा बना ही रहेगा। और इस जगह में हमारा जो नाली रहता है, नाली ज़्यादातर देखिएगा एसएस या एल्यूमिनियम का प्लेट का ही रहता है। अभी दोस्तों छः नंबर पॉइंट में आ जाता हूँ। छः नंबर में देखिएगा, अगर इस वीडियो को मान लीजिएगा इलेक्ट्रिकल का भी मेरा फ्रेंड देख रहा है, मैकेनिकल का भी देख रहा है, तो छः नंबर देखिएगा मैकेनिकल में हमेशा एक ही क्वेश्चन पूछता है कि क्रेन में कौन सा बेयरिंग रहता है या हाइड्रोलिक सिलेंडर में कौन सा बेयरिंग रहता है। ज़्यादातर मैं देखता हूँ कि बेयरिंग के ही बारे में पूछता रहता है, बेयरिंग छोड़ के और ज़्यादा कुछ पूछता ही नहीं है। और आपका जो ये कॉयल में ब्लीचिंग किया जाता है, ब्लीचिंग के बारे में पूछता है कि आपको ब्लीचिंग ठीक से करना आता है या नहीं आता है।
अभी मान लीजिएगा आप बता दिए कि हाँ हमको ब्लीचिंग करना आता है, तो जैसे ही आप बोलिएगा उस टाइम आपका आ जाएगा कॉयल, ठीक है। तो मान लीजिए आप मैकेनिकल से या इलेक्ट्रिकल से हो, उससे आपको कोई मतलब नहीं है, चाहे आप इलेक्ट्रिकल से हो या मैकेनिकल से हो, कॉयल के बारे में भी आपको एक्सपीरियंस बनाना है। तो पहले आपको क्या देखना है कि चाहे आपका पंद्रह टन का हो या आठ टन का हो या तीस टन का या पच्चीस टन का, कॉयल का थिकनेस कितना है, ये हमारा आठ एम एम का है या छः एम एम का है, ठीक है। एक बार वर्नियर से चेक भी करके रखना है कि जब हमसे कोई पूछेगा तो हम बता सकते हैं कि एक तीस टन का फर्नेस या बीस टन या आठ टन में कितना थिकनेस का कॉयल रहता है। अभी जैसे मेगाथर्म, इलेक्ट्रोथर्म, इंडक्टोथर्म सबका अलग अलग थिकनेस होता है। अगर अलग अलग फर्नेस में ड्यूटी कीजिएगा तो कुछ अलग टाइप का एक्सपीरियंस बनेगा, क्योंकि मैं इसी तीनों पैनल के बारे में आप लोगों को बताता हूँ। अभी इसके बाद हम लोग को इस जगह में क्या रहता है, इस जगह में हम लोग को एक कॉपर का निपल लगा हुआ रहता है। तो ये निपल का थिकनेस कितना है, तीन एम एम का है या दो एम एम का है, इसको भी आपको वर्नियर से चेक करना है। तो ये हमारा निपल चेक हो गया, इसके बाद हमारा कॉयल का थिकनेस चेक हो गया, फिर हमारा कॉयल का मोटा, जिसको एक चेकिंग हम लोग क्या करते हैं कि आईडी कितना है, ओडी कितना है, वो भी आपको चेक करना है कि कितना कितना है। देखिएगा ज़्यादातर चालीस या अड़तीस या मान लीजिए पैंतीस या बयालीस, इसी के आसपास देखिएगा। मतलब इस जगह में आपका सेम टू सेम मैच नहीं होगा, क्योंकि जब आप आठ टन में चेक कीजिएगा उसमें कुछ अलग बताएगा, जब आप तीस टन में चेक कीजिएगा उसमें कुछ अलग बताएगा। इसीलिए इंटरव्यू में क्वेश्चन पूछता है। तो इसके बाद हमारा कॉयल का पास में क्या आ जाता है कि गुटका। तो गुटका ज़्यादातर हम लोग क्या जानते हैं कि एक सिंगानिया गुटका लगता है, माइका गुटका लगता है और एक टेफ्लॉन गुटका भी होता है। टेफ्लॉन गुटका ज़्यादातर आपको किस में देखने के लिए मिलेगा, इंडक्टोथर्म का फर्नेस में देखने के लिए मिलेगा ही। और मेगाथर्म में माइका गुटका, सिंगानिया गुटका ये भी आपको देखने के लिए मिल जाएगा, इलेक्ट्रोथर्म पे भी मिल जाएगा। इस जगह पे भी आपको चेक करना है कि हमारा गुटका कितना एम एम का लगता है, ठीक है, चार एम एम का है या आठ एम एम का है या छः एम एम का है या दो एम एम का है। तो इतना सारा चीज़ आपका कॉयल के बारे में नॉलेज बना के रखिएगा, तो कोई भी फ्रेंड हो, कोई भी इंटरव्यू दीजिए तो आपको आंसर देने में कुछ भी दिक्कत नहीं होगा। तो दोस्तों आज के वीडियो के लिए इतना ही। अगर वीडियो अच्छा है तो लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि मैं इसी टाइप का कंटेंट बनाता रहता हूं और जितना हो सके मैं आप लोगों का हेल्प करता हूं। अभी नेक्स्ट मैं जब पार्ट थ्री के बारे में बताऊंगा तो आप लोगों का और जितना सारा डाउट है क्लियर हो जाएगा। नमस्कार, जय हिंद।